हेलो फ्रेंड्स इस इम्रान फ्रम हयार डिजिटल वल्कम तो न्यू वीडियो अफ यूट्यूब मोनेटरिशन कोर्स फ्रेंड्स लास्ट के दो वीडियो में हम अलग-अलग तरह से ओडियन्स को टार्गेट करने के ऑप्शन्स देख रहे थे उसी में कस्टम एफिनिटी और कस्टम इंटेंट रह गया था जिसे आज हम डिसकस करेंगे ओके चले शुरू करते हैं सबसे पहले आपको टूलस एंस सेटिंग्स में आना है इसमें ऑडियन्स मेनेजर है ओके यहां आना है कस्टम और क्रियट करना देखिए यहां पर आपको दोनों औप्शन दिख जाएंगे कस्टम एंटी और कस्टम इंटेंट ठीक है सबसे पहले आते हैं custom affinity पे इसको एक नाम दे देते हैं suppose करिए fitness custom affinity ठीक है इसे हमने नाम दे दिया अब इसमें आपको कई सारे options मिलते हैं interest based आप customer बताना चाहते हो URL based आप बताना चाहते हो या application का नाम दे कर क्या आप बताना चाहते हो कि मेरा add वहां चला दीजिए जैसे आप interest पे आते हो ठीक है इंट्रेस्ट में आप type कर लो body building ठीक है ठीक है body building इन इंडिया फिर आप दे दो बेस्ट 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 इस एक इस तरह से आपको एट लीस्ट फिफ्टी तू शिक्स्टी इंट्रेस्ट जाना है ठीक है ताकि उस इंट्रेस्ट के इड्द गीड्द गूगल आपका एट चलाए फिर आप URL सेलेक कर लो ठीक है URL में आपको विया करना है body building आपको गूगल करना है और नीचे कई सारे आपको result मिलेंगे जैसे www.menshealth.com ठीक है तो ये मैं सेर्च कर ले रहा हूं ठीक है इसको मैंने कॉपी कर लिया और यहां पेस्ट कर दिया ठीक है वसी तरह से फिर फिटनेस मैकजीन आप सर्च कर लीजिए ठीक है इसमें मैंने सेलेक किया टॉप 5 फिटनेस मैकजीन डेली ठीक है इसमें आपको दिख गया वोग इंडिया इसे मैंने सर्च किया देखिए www.wog.in ठीक है इसे खूल लीजिए यह भी है इसे कॉपी कर लीजिए और यहां पेस्ट कर लीजिए ठीक है इसी तरह से आपको और भी URL सर्च करना है और यहां पेस्ट करते चले जाना है ठीक है फिर आपको Apps जिसका नाम आपको पता जैसे इसमें दे रहा है Google Fit ठीक है आप इसमें सर्च कर लो Fitness 30 Days Fitness Challenge इसे आप सलेक कर लो फिर टोटल फिटनेस होम एंड जिम ट्रेनिंग इसे सलेक कर लो एप का नाम है ठीक है फिर आप 8 Fit Workout and Meal Planner इसे भी सलेक कर लो इन सारे Apps के उपर आपके वीडियो का एड चलेगा Similarly यह सारे जो URL आपने पेस्ट किये हैं Google इन सारे लिंक पर जो content होगा उन content के बीच में आपका एड चलाएगा जिसे हम बोलते हैं वीडियो पार्टनर जो मैंने बताया था ना कि कोई content पढ़ लाए तो उसके बीच में आपका YouTube आड आ जाएगा उसी तरह से जो कोई भी Google पे इस इस इंट्रेस्ट से related सर्च करेगा वहां वहां आपके वीडियो का एड आ जाएगा ठीक है और इसको आपको क्या करना है create कर देना जैसे ही आप create करोगे फिर आपको आना है new campaign में वीडियो कांटिन्यू अब देखिए यहां audiences में जब कस्टम अफिनिटी ओडियंस को आप सलेक्ट कर रहे हो तो देखिए अभी मैंने एक बनाया ना fitness कस्टम अफिनिटी इससे सलेक्ट करेंगे तो automatically वह सारे जो मैंने नाम दे रखें एब के और जो urls मैंने पेस्ट किये हैं जो interest मैंने पेस्ट किये हैं उन सभी जगह पे आपका add चलने लगेगा Google आपका add चला देगा इसी तरह से आपको कस्टम इंटेंट भी प्लैन करना ठीक है यहां पर जो भी आप नाम दोगे fitness कस्टम इंटेंट इसका मतलब यह देखिए in market keywords वह customer जो अभी कुछ जनाता है या फिर कोई बर्दे का बर्दे है तो एक पर्टिकुलर पीरेड में कोई कोई उसे सलेक करेगा या फिर आप होंडेकर हो सॉरी अगर आप event manager हो या आपकी company event management का काम लेती है तो कोई भी customer एक फिक्स पीरेड में ही आपको सर्च करेगा ठीक है तो उस जगह पे आपको अगर अपना चलाना है तो उसके लिए आपको कस्टम इंटेंट को ट्राई करना होगा ठीक है उसी तरह से आपको करना है Google search term और in market ठीक है वो लोग जो आपकी keyword को Google पे search करेंगे उसके through या फिर in market keyword जो की एक particular keyword जो एक particular period पे select किया जाता है यह search किया जाता है उसके according आपको show करना है ठीक है यहाँ भी वही करना है keyword and URL को यहाँ paste करने होगे और create करना होगा तो आपका custom intent भी create हो जाएगा ठीक है that's all for today मिलते हैं नए वीडियो में thank you and have a nice day